जम्मू में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सरसंघचालक मोहन भागवत ने कहा कि जाति पाति को छोड़कर समाज को एकजुट करना संघ का मुख्य उद्देश्य है। दो हज़ार पच्चीस को संघ की स्थापना के सौ साल पूरे हो रहे हैं। ऐसे में संघ के स्वयंसेवक चार सालों में हिंदू समाज को एकजुट करने के लक्ष्य में जुट जाए, घर घर पहुंचकर लोगों को संघ के साथ जोड़ें। उन्होंने कहा कि हिंदू समाज एकजुट होगा तो भारत मजबूत होगा और कोई भी विदेशी ताकत हमारे देश का नुकसान नहीं कर पाएगी। जम्मू के सीमावर्ती सुचेतगढ़ स्थित ऑक्राई पोस्ट पर अब मेला लगना शुरू हो गया है। अमृतसर वाघा बॉर्डर की तर्ज पर शुरू की गई बीटिंग रिट्रीट सेरेमनी को देखने रविवार को दूसरे दिन हजारों की संख्या में लोग पहुंचे। लोगों में देशभक्ति व जोश देखते ही बनता था। रविवार को जम्मू के अलावा दूसरे राज्यों के पर्यटक भी यहां विशेष तौर पर पहुंचे थे। इससे आने वाले दिनों में बॉर्डर टूरिज्म को बढ़ावा मिलेगा। नेशनल कॉन्फ्रेंस को बड़ा झटका लगा है। खासकर जम्मू संभाग में पार्टी की कमर टूट गई है। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार देवेंद्र सिंह राणा ने जम्मू संभाग के प्रांतीय प्रधान के पद से इस्तीफा दे दिया है। हालांकि अभी इसकी पुष्टि नहीं हुई है। अगर ये सच है तो इससे जम्मू संभाग में नेशनल कॉन्फ्रेंस की बुनियाद हिल गई है। जम्मू में गुज्जर नगर के रहने वाले तेज गेंदबाज उमर मलिक ने अपने I P L दो हज़ार इक्कीस के पहले मैच में ही एक सौ पचास दशमलव शून्य छह किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से गेंद फेंककर अपनी छाप छोड़ दी। वहीं उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने ट्वीट कर कहा, I P L में सनराइजर्स हैदराबाद में पहला मैच खेलने पर उमर मलिक को बधाई। आपने पूरे जम्मू कश्मीर को गौरवान्वित किया है। आप अन्य युवा क्रिकेटरों को गौरवान्वित किया है। भविष्य में और बेहतर करने के लिए मेरी शुभकामनाएं। सुचेतगढ़ में ऑक्ट्राई पोस्ट पर रिट्रीट सेरेमनी शुरू होने के बाद अब बागे भोर पार्क में बचे काम को तेज कर दिया गया है। इससे सैलानियों को आकर्षित करने में मदद मिलेगी। उपराज्यपाल मनोज सिन्हा आने वाले कुछ दिनों में इसका उद्घाटन करेंगे। मीरा साहब के पास स्थित स्टेट ऑफ आर्ट बागे भोर को जम्मू शहर में आ रहे पर्यटकों को आकर्षित करने के लिए तैयार किया गया है। दो सौ सत्ताईस कनाल भूमि में बने इस पार्क को बागवानी विभाग जम्मू ने विकसित किया है।
बैन लगने के बावजूद इलीगल माइनिंग का सिलसिला हर तरफ जारी है। आए दिन जम्मू व आसपास के क्षेत्रों और इलाकों के लोग इसका विरोध कर सड़कों पर उतर रहे हैं, लेकिन अवैध रूप से इलीगल माइनिंग नहीं रुक रही है। खनन माफियाओं के खिलाफ लोगों ने अपना मोर्चा खोल दिया है। वहीं लोगों ने प्रदेश सरकार को चेतावनी दी कि अगर अवैध खनन बंद नहीं किया गया तो आने वाले दिनों में उग्र प्रदर्शन का सिलसिला शुरू कर दिया जाएगा। कृषि कानूनों और केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्र टेनी की टिप्पणी का विरोध कर रहे किसानों और मंत्री के बेटे के बीच हुई हिंसक टकराव में आठ लोगों की मौत के बाद उत्तर प्रदेश में बवाल मचा हुआ है। जैसे ही कांग्रेस नेता प्रियंका गांधी लखीमपुर के लिए निकली, उन्हें सीतापुर के हर गांव में पुलिस ने हिरासत में ले लिया। वहीं पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव को लखनऊ में हाउस अरेस्ट कर दिया गया है। मध्य कश्मीर के गांदरबल जिले के श्रीनगर लेह राजमार्ग पर हंग सोनमर्ग के पास आज तड़के जे सी बी मशीन के सिंध नदी में गिरने से जे सी बी का चालक घायल हो गया, जबकि क्लीनर जे सी बी का नदी में लापता हो गया है। सूचना मिलते ही बड़े पैमाने पर तलाशी अभियान चलाया जा रहा है। घायल ड्राइवर को तुरंत पी एच सी सोनमार्ग में इलाज के लिए भर्ती कराया गया है। Pakistan जाने वाले प्रदेश के नदी नालों को Pakistan ने अपना एरियल ड्रोन टेरर रूट बना लिया है। साबा की बसंतर नदी, अखनूर का चिनाब दरिया हो या कि जम्मू की सूर्यपत्री तवी नदी, तीनों को Pakistan इस समय ड्रोन के रूट के लिए इस्तेमाल कर रहा है। इन रूटों के जरिए Pakistan हथियार और नशीले पदार्थों को भेज रहा है। नार्को तस्करी इन रूटों से की जा रही है। त्योहारी सीजन से पहले जम्मू एयरपोर्ट में एयरलाइंस पर लगी तीस फीसदी लोड पेनल्टी हटने से यात्रियों की संख्या में वृद्धि हुई है। नवरात्रों में ये संख्या बढ़ने की उम्मीद है। एक अक्टूबर को जम्मू एयरपोर्ट से चार हजार सात सौ अड़तालीस यात्रियों ने सफर किया, जो अन्य दिनों के मुकाबले एक हजार से अधिक है। पहले ये क्षमता सत्तर फीसदी थी, अब सौ फीसदी क्षमता से यात्री विमान संचालित होंगे। उत्तरी कश्मीर के बांदीपुरा जिले के नौपारा इलाके में आज सुबह आग लगने की घटना में एक हार्डवेयर की दुकान आंशिक रूप से क्षतिग्रस्त हो गई। तुरंत बाद मौके पर पहुंची दमकल की गाड़ियों ने कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया। हादसे में किसी के हताहत होने या घायल होने की खबर नहीं है, जबकि आग लगने का कारण शॉर्ट सर्किट बताया गया है।